इजी एजुकेशनल और इंफॉर्मेशनल वीडियो के लिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें, और साथ दिए गए बेल आइकॉन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है, तो चलें स्टार्ट करते हैं। Fixed income fund, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Fixed Income Fund क्या होता है, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक लॉजिक क्या है, इजी वे में आपको समझाऊंगा एग्जाम्पल के साथ। तो कॉन्सेप्ट से पहले इसकी छोटी सी डेफिनेशन है उसको रीड करते हैं, साथ साथ कॉन्सेप्ट को समझते हैं। These funds buy investments that pay a fixed rate of return like government bond, investment grade corporate bonds and highly high yield corporate bonds. Fixed income fund नाम से ही पता चल रहा है कि वो फंड जिस वो फंड जिस इन्वेस्टमेंट से या जिस फंड से आपको फिक्स्ड इनकम मिले, मतलब आपको पता हो इससे इतने ही पैसे मिलने हैं, इससे महीने बाद या साल बाद दस हज़ार ही मिलना है इस इन्वेस्टमेंट से, उसको हम बोलते हैं Fixed Income Fund. वो इन्वेस्टमेंट या वो फंड, कोई भी फंड आपने रेस किया है उससे आपको पता है कि इससे जो इन्वेस्टमेंट जो ये जो आपने इन्वेस्टमेंट की है या जो फंड रेज करके किसी जगह पे आपने इन्वेस्टमेंट किया है, उस फंड के ज़रिए से, उसको अमाउंट के ज़रिए से आपको पता है उस अमाउंट से आपको जो है पैसे जो हैं फिक्स्ड मिलने हैं, इतने पैसे मिलने हैं। मतलब आपको पता है ये लाख रुपये मैंने इन्वेस्टमेंट किया है, हर साल इससे दस हज़ार रुपया ही मिलना है। तो इस इनकम को जो दस हज़ार रुपये की इनकम मिल रही है, इस इनकम ये जो फंड से इनकम मिलती है इसको हम कहते हैं Fixed Income Fund, जिसमें आपको पता होता है कि आपकी इनकम जो है फिक्स्ड है, आपको इतनी इनकम ही मिलनी है। या इस तरह भी हो सकता है कि आपको पता आपको आपने एक बॉन्ड खरीद लिया है, उसके ऊपर आपने कंपनी से कंट्रैक्ट कर लिया, कंपनी आपको कहती है, मोस्टली जो बॉन्ड होते हैं ना इस पर फिक्स्ड इनकम ही होती है, इसमें आपको बता दिया जाता है कि आपको हर साल बाद दस परसेंट इंटरेस्ट मिलना है। तो यहाँ इस तरह भी हो सकता है कुछ कंपनीज कहती हैं कि आपको पहले साल जो है दस परसेंट इसके ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा, दूसरे साल अगर आप इसको पास रखें, आप इसको बेचें ना, आपको पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, तीसरे साल आपको बीस परसेंट मिलेगा। तो ये भी उन्होंने पहले से डिसाइड कर दिया कि आपको इतना इंटरेस्ट मिलना है, तो ये भी फिक्स्ड में आ जाता है। फिक्स्ड हमेशा ये नहीं होता कि पहले ही बता दिया कि एक ही अमाउंट मिलती रहे उसको फिक्स कहेंगे, नहीं नहीं नहीं, फिक्स्ड वो होता है जो पहले से डिसाइड कर दिया जाए, जो पहले से फिक्स कर दिया जाए कि आपको पहले साल इतना मिलना है, दूसरे साल इतना, तीसरे साल इतना, इसको भी हम फिक्स्ड बोलते हैं। तो मोस्टली लोग इस चीज़ में भी बड़े कंफ्यूज होते हैं कि वो ही अमाउंट जो एक ही जैसे जैसी अमाउंट मिलती रहे उसको फिक्स बोलते हैं, और जो अमाउंट कभी ऊपर नीचे होती रहे उसको हम फ्लोटिंग या फ्लैक्चुअल अमाउंट बोलते हैं। नहीं, फिक्स का कॉन्सेप्ट अभी समझ लें कि वो अमाउंट जो पहले से डिसाइड कर दी जाए कि आपको इतनी अमाउंट मिलनी है, पहले साल बेशक दस हो, दस परसेंट रेट मिले, दूसरे साल पंद्रह परसेंट, तीसरे साल बीस परसेंट, तो ये पहले से फिक्स कर दिया है ना कंपनी ने आपके साथ कि इस बॉन्ड पे आपको इतने परसेंट मिलना है। तो ये जो दस परसेंट पंद्रह परसेंट बीस परसेंट की अमाउंट जो आपको रेट मिलेगा, जो आपको प्रॉफिट मिलेगा बॉन्ड के ऊपर, फॉर एग्जांपल हज़ार रुपये का आपने बॉन्ड खरीदा है, पहले साल आपको हज़ार रुपये के ऊपर टेन परसेंट लगा, सौ रुपया मिल गया, दूसरे साल फिर डेढ़ सौ, तीसरे साल फिर दो सौ, क्योंकि पंद्रह परसेंट था दूसरे साल, तीसरे साल बीस परसेंट था। तो ये जो आपको मिला टेन सौ रुपया, दो सौ रुपया, ये जो डेढ़ सौ रुपया मिला दूसरे साल, तीसरे साल दो सौ रुपया मिला, तो ये जो है ना आपकी एक फिक्स्ड इनकम में आ जाता है। तो इसको हम बोलते हैं Fixed Income Fund. वो फंड या वो इन्वेस्टमेंट जिससे आपको इनकम जो है फिक्स्ड मिले, उसको हम फिक्स्ड इनकम कहते हैं। तो बेसिकली ये इसमें सेफ बंदा होता है, इसमें जो रिस्क है वो भी कम होता है और आपको पता होता है आपको इससे इतना इंटरेस्ट मिलना है। तो आप सोच रहे होंगे कि कंपनीज बॉन्ड क्यों इशू करती हैं। कंपनीज जो है ना बॉन्ड इसलिए इशू करती हैं कि कंपनीज को पता होता है यार इसके ऊपर ten percent interest interest pay करना है। तो इंटरेस्ट लोन जो होता है ना, लोन में टेंशन होती है कि अगर हमसे पैसे ना चुकाए गए तो इसके ऊपर जो है इंटरेस्ट लगेगा, उसके ऊपर भी हमें इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, इंटरेस्ट की अमाउंट पे इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, तो उसमें ज़रा ज़्यादा टेंशन होती है। तो बॉन्ड कंपनी को पता है हर बंदे ने तो कंपनी को साल बाद बॉन्ड देने नहीं, कुछ लोग जो है वो अपने पास रखते हैं, तो इसलिए कंपनी का जो पैसा है ना, कंपनी के बॉन्ड इशू करके कंपनी के पास पैसा आ जाता है। तो इस तरह भी होता है, कंपनी जो है ना साल बाद बॉन्ड के जो पहले पुराने बॉन्ड थे उनके पैसे दे दिए, फिर नए इशू कर देती है, जो नए के पैसे मिलते हैं वो पकड़ के पुराने वालों को दे देती है। तो इस तरह काम चलता रहता है बॉन्ड वगैरह का। तो I hope आपको इन दोनों Fixed Income Fund का कंसेप्ट पता चल गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Good bye.